भाई स्वागत है आप सभी का wifistudy studios पर, which is a part of Unacademy. Hope so I am visible and audible to everyone. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। ठीक है, एक बारी जल्दी से एक बारी शेयर करिएगा सेशन को। क्या मैं विजिबल हूं एक बारी कमेंट बॉक्स पे लिखिएगा। ठीक है, एक बारी कमेंट बॉक्स पे लिख दो यार दोस्तों, सारे के सारे लिख देना है कमेंट बॉक्स पे कि क्या मैं विजिबल हूं सभी को। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। ठीक है, स्टार्ट कर रहे हैं और साथ के साथ जब भी आप मुझसे जुड़ते हैं तो आप एक काम जरूर करिए, अगर आप पहली बार जुड़ रहे हैं क्लास में तो आप यूट्यूब पे जरूर सर्च करिए इंडियन पॉलिटी, सिर्फ आप इंडियन पॉलिटी सर्च करिए और मेरा ये जो सेशन है छह घंटे का सेशन, इसे जरूर देखिए। This is very very damn important, आपके लिए देखना बहुत बेनिफिशियल होगा। करते हैं science की सीरीज को स्टार्ट। ग्रुप डी के जो क्वेश्चन है उसको जोड़ के, ntpc के जो क्वेश्चन कराए हैं जो आ चुके हैं वो जोड़ के, IB में जो आ सकता है ये सब चीजें मिक्स करके आपके लिए जो मैं क्लास लेके आ रहा हूं इसमें आप सारे पढ़ सकते हैं। और साथ के साथ याद रखना ये सभी एग्जाम के लिए, एसएससी हो, railway हो, डिफेंस हो, हर एक एग्जाम के लिए science का ये सेशन डेली कितने बजे होता है? ठीक है, आठ बजे होता है। ठीक है, आठ बजे। गुड इवनिंग भाई सभी को। करंट अफेयर इसके बाद लाइव टेस्ट आज जरूर होगा, क्योंकि अब मैंने क्वेश्चन और जो ntpc में आ रहे थे वो सारे कलेक्ट करके फिफ्टी फिफ्टी का वॉर करा देंगे, जो कि आपके railway के सभी एग्जाम में, एसएससी के एग्जाम में प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छा रहेगा। wifistudy भी होने वाला। चलिए करते सेशन को स्टार्ट। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने, इस क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। थोड़े मुश्किल क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, याद रखना थोड़े मुश्किल क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि भाई जब तक हम नई चीज नहीं सीखेंगे या मुश्किल चीज नहीं सीखेंगे तब तक मजा नहीं आता है ना। बताओ पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन के लिए समय दे रहा हूं। पहला क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन का आंसर बताओ क्या है, इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी से बताएगा। ठीक है, पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने कह रहा है कि भाई जो उल्लू होता है ना वो अंधेरे में भी बहुत क्लियर तरीके से देख सकता है। हाँ बिल्कुल सही बात है यार, देख सकता है उल्लू भी अंधेरे में बहुत क्लियर तरीके से। अब कारण क्या है कि किस वजह से देख सकता है, इसका कारण क्या है, ठीक है। <clears throat> चलिए आंसर क्या है, देखो गलती क्या करते हैं बच्चे बहुत सारे, इसमें ना ऑप्शन खतरनाक दे रखे हैं। इसकी जो आंखें होती है ना वो लार्ज होती है, ठीक है, और इसमें ना रोड डायरेक्टेड होती है, जो कि एक बाय न्यूक्लियर साइट देती है। बाय न्यूक्लियर साइट ना जरूरी होती है अगर आप अंधेरे में भी चीजों को देखना चाहते हो, ठीक है, अंधेरे में भी चीजों को देखना चाहते हो, इसलिए इसका क्वेश्चन का आंसर क्या है भाई, इसका आंसर है ये, ठीक है, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है, मुश्किल है थोड़ा सा। और डी लगाने वालों पाप कमा रहे हो, ठीक है, डी लगाने वालों पाप कमा रहे हो, आंसर इसका बी है, ठीक है। अब ये भी मुझे खतरनाक ही लगा क्वेश्चन कि जब आपसे कोई एलिमेंट दे देता है, कहता है कि भाई इसको ना अरेंज कर दो, कर दो भाई अरेंज, फिर अरेंज कर दो, आंसर क्या होगा करो अरेंज सारे के सारे और बताओ आंसर क्या होगा, है ना। मुश्किल है क्वेश्चन थोड़ा सा, ठीक है, थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है। आंसर क्या होगा इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा। चलो देखो यार, जब मैं अरेंजमेंट की बात करूं ना, हमें ना रिएक्टिविटी देखनी है, ठीक है। तो इसकी रिएक्टिविटी में अगर मैं बोलूं कि भाई कौन सा सबसे ज्यादा है, तो मैग्नीशियम है, फिर जिंक है, फिर कॉपर है, ठीक है। थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं और अब ऐसे आप रट्टा मार लोगे कि भाई यही याद करना है तो उससे काम खराब हो जाएगा। Tenth class NCERT, tenth class NCERT metal की रिएक्टिविटी का पूरा ऑर्डर दे रखा है, उसको एक बार देख लेना। मैं आपको सोर्स बता रहा हूं कि किस सोर्स से ये क्लास, ये जो क्वेश्चन है आपको मिला tenth class NCERT metal non metal chapter, जो मेटल की रिएक्टिविटी सीरीज है उसको एक बार जरूर देख लेना, ठीक है। गुड इवनिंग भाई सभी को, ठीक है। हाँ जी बताइए, पनीर किसका उदाहरण है? अब ये कुछ क्वेश्चन मैं ऐसे पूछूंगा आपसे जो आपको वन वर्ड क्वेश्चन मिले, क्योंकि ग्रुप डी आएगा ही वन वर्ड का, ठीक है ज्यादातर। पनीर किसका उदाहरण है कमेंट करिएगा, खुद ही बताओ सारे के सारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। और शेयर करना है यार सेशन को सारे के सारे। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? पनीर किसका उदाहरण है? तो यार बिल्कुल आसान है, बहुत सारे बच्चे क्या है गलत आंसर बताए, इमल्शन बताते हैं। इमल्शन तो पहली बात दो लिक्विड से बनता है, आंसर इसका जेल है, ठीक है, आंसर इसका जेल है। अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और मैं आपको ये क्वेश्चन ना पहले नहीं कराया मैंने क्वेश्चन, ये अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। हमारी कोशिकाओं में ऐसा कौन सा भाग है, हमारी कोशिकाओं में ऐसा कौन सा भाग है जिसमें लाइट एब्जॉर्बिंग पिगमेंट्स होते हैं? लाइट को एब्जॉर्ब करने के लिए जो पिगमेंट्स होते हैं वो किसमें होते हैं? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। और बेटा शेयर करना सारे के सारे, ठीक है, दमदार तरीके से सेशन करना है, बढ़िया तरीके से आप science के सेशन को, ठीक है, प्रमोट करो इस सेशन को सारे के सारे। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है, कौन सा सेल का ऐसा भाग है जिसमें लाइट एब्जॉर्बिंग पिगमेंट है? बच्चे इसका आंसर बताते हैं क्लोरोप्लास्ट, ठीक है, बिल्कुल सही है ना, ठीक है। तो आंसर इसका क्लोरोप्लास्ट ही है, बहुत ही आसान है। और इसमें मैग्नीशियम होता है, याद रखिएगा ये एलिमेंट का क्वेश्चन आता है, है ना, मैग्नीशियम होता है इसमें, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा और मैग्नीशियम का क्वेश्चन याद रखिएगा, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या है इस क्वेश्चन का आंसर। हाँ जी, सुपरसोनिक एयरप्लेन। अब ना इस पे क्वेश्चन बहुत सारे आने लग गए, मैक वाला क्वेश्चन आने लग गया इस पे कि मैक वैल्यू आपसे पूछ ली जाती है, ठीक है, कि जो सुपरसोनिक जेट्स होते हैं उनकी मैक वैल्यू कितनी है, ठीक है, इस पे क्वेश्चन आते हैं। सुपरसोनिक एयरप्लेन क्रिएट करता है एक शॉक वेव, उस शॉक वेव को हम क्या कहते हैं? जल्दी से बताइएगा उस शॉक वेव को हम क्या कहते हैं? आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? उस शॉक वेव को हम क्या कहते हैं? सोनिक बूम। उसे हम क्या कहते हैं? सोनिक बूम कहा जाता है। मैक वैल्यू होती है, यूनिट भी याद रखना, ठीक है, ये यूनिट याद रखना, आपको कभी भी इस क्वेश्चन से रिलेट करके मैक का एक ऑप्शन में आ सकता है तो आंसर लगा देना, ठीक है, मैक का भी याद रखना, मैक भी आपसे पूछा जा सकता है। चलो एक और क्वेश्चन देखिए।
क्वेश्चन वही है जो मैं आपको कराता था, लेकिन घुमा के पूछ लिया गया, पेपर में घुमा के पूछ लिया गया। मैंने आपको ये करा रखा है कि भाई मैंने आपको पता है कैसे करा रखा है, मैंने आपको करा रखा है स्विमिंग पूल जो है कम गहरा क्यों दिखाई देता, ठीक है, और उसका हम आंसर क्या लगाते थे, बहुत आसान लगाते थे आंसर कि भाई रिफ्रैक्शन की वजह से जो है वो कम गहरा दिखाई देता। मैंने आपसे ये सवाल पूछा हुआ, ठीक है, जब भी मैंने पूछा इस क्वेश्चन को, ठीक है। अब कह रहा है कि भाई जो वाटर टैंक है वो शैलोअर क्यों दिखाई देता है, ठीक है, तो वो भी किसकी वजह से होगा, इसकी वजह से कि भाई जो अपरेंट हाइट है, एक्चुअल इतनी गहराई है और दिखाई इतनी गहराई देती है, वही चीज पूछी है शैलोअर में, बस स्विमिंग पूल की जगह वाटर टैंक लगा के दे दिया क्वेश्चन में, आंसर तो इसका रिफ्रैक्शन ही रहेगा। क्वेश्चन वही होते हैं, उनके फॉर्मेट की बात है कि फॉर्मेट क्या पूछ रहा है, फॉर्मेट देख लेना बस, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, बड़ा आसान क्वेश्चन हुआ ये तो। वैसे वीट तो सारे खाते हो ना भाई, गेहूं क्या होता है जल्दी से बताइएगा, सारे खाते हो तो पता होगा कि वीट क्या होता है, जल्दी से बताओ, है ना, वीट क्या होता है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, इस क्वेश्चन का हर्ब्स है, ठीक है। अब दिक्कत की बात क्या है कि ना ये क्वेश्चन जो है ना, ये क्वेश्चन इतना आसान है, पूरी जिंदगी होगी गेहूं खाते हुए, लेकिन ये क्वेश्चन ना कर पाए, ठीक है, ये क्वेश्चन ना कर पाए। कुछ बच्चे इसे झाड़ी कहेंगे, अरे झाड़ियां खाओगे, सोचो थोड़ा, इमेजिन, पेड़ खाओगे, ठीक है। वीट गेहूं की बात हो रही है, गेहूं क्या है, एक जड़ी बूटी है जिसको हम डेली कंज्यूम करते हैं, ठीक है, जिसे हम डेली कंज्यूम करते हैं। सोचो ऐसा आसान क्वेश्चन जो हम डेली कंज्यूम करते हैं वो गलत हो रहा है तुमसे, ठीक है, कॉमन सेंस की कितनी कमी है। एक और क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताएंगे, बड़ा प्यारा क्वेश्चन। कार्टिलेज किसमें, मतलब हमारा पूरा मानव शरीर, उसमें कार्टिलेज कहां पे उपस्थित होते हैं, जल्दी से बताइए। अब कार्टिलेज क्या है, कार्टिलेज किससे संबंधित, खुद बताइए आंसर क्या होगा। मैंने आपको कनेक्टिव टिश्यूज पूरे पढ़ाए थे और मैंने बताया था उसमें, ठीक है, कनेक्टिव टिश्यू पूरे पढ़ाए और उसमें मैंने बताया आंसर क्या है, नोज में, ठीक है। इजी है क्वेश्चन बहुत ज्यादा, ठीक है। कार्टिलेज पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम जब आप पढ़ते हो, रेस्पिरेटरी श्वासन प्रक्रिया अगर आपने पढ़ी हो कभी टेंथ क्लास ncert, तो आपको पता होगा ह्यूमन सिस्टम में कि कार्टिलेज कहां पे होते हैं, श्वासन प्रक्रिया में होते हैं, रेस्पिरेशन में होते हैं, और रेस्पिरेशन में है तो नाक में ही होंगे, ठीक है। तो इतना आसान क्वेश्चन कुछ बच्चे नाखून के अंदर कार्टिलेज बता रहे हैं, ठीक है। तो भाई टीबर नदी जो है इटली में, ठीक है, टीबर नदी जो है इटली में, गंगा में तो पाप धुलेंगे नहीं, ठीक है, गंगा में तो पाप धुलेंगे नहीं, ज्यादा ही कर दियो, ठीक है, नाखून में तुम कार्टिलेज बता रहे हो, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है जल्दी से बताइएगा। कह रहा है which of the following has a covalent bond. अब कोवेलेंट बॉन्ड किसमें, खुद बताओ, होती है शेयरिंग किसमें, जल्दी से बताइएगा, ठीक है, जिसमें हो कार्बन साथ में। अब कार्बन कहां पे है, ठीक है, कार्बन करता है ना शेयरिंग, कार्बन करता है शेयरिंग, तो भाई कार्बन तो मुझे इधर दिख रहा है कि सी सी एल फोर है ये, CCl4 है, कार्बन क्या है, इधर भी Cl, इधर भी Cl, इधर भी Cl, इधर भी Cl, और करेगा अच्छी खासी शेयरिंग, टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर है, आंसर इसका डी, ठीक है, आंसर इसका डी है। और जो बच्चा इसका आंसर NaCl बता रहा है, बेटा ट्रांसफर ऑफ बॉन्ड और शेयरिंग ऑफ बॉन्ड में फर्क होता है, ये आयनिक होते हैं, ठीक है, ये आयनिक हैं, ठीक है, गलत मत करो, इतना ऐसा मत करो यार, देखो पाप हो रहा है तो फिर, ठीक है। ये प्यारा क्वेश्चन है, <clears throat> ये भी आसान है, जॉइंट के ऊपर क्वेश्चन दे रखा, बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अगर आपको थोड़ा सा अपने शरीर के बारे में भी पता हो ना कि आपको शरीर का थोड़ा बहुत पता अपने जो आपके पास खुद है, तो आपको पता चलेगा, इस क्वेश्चन का आंसर आता होगा। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, कमेंट करिएगा और शेयर करेगा सेशन को। Which of the following is an example of ball and socket joint? ठीक है, कौन सा बॉल और सॉकेट जॉइंट का उदाहरण है, बहुत ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। हमारे जो हिप्स होते हैं ना, ये बॉल और सॉकेट जॉइंट का उदाहरण होता है। अब मैं इसको डायग्राम से इधर अभी नहीं समझा सकता, ठीक है, तो इसको अभी आप बस ऐसे ही समझिए कि दिस इज एन एग्जाम्पल, ठीक है, दिस इज एन एग्जाम्पल, तो आप इसका ध्यान में रखिएगा, ठीक है। या तो मैं कभी आपको पूरे बोन्स और मसल्स का चैप्टर पढ़ाऊंगा तो उसमें समझा दूंगा, ठीक है, डायग्राम के साथ होता है, ये हिप्स जॉइंट होता है, पता ही करना है भाई। देखो चाहे आपने पहले कभी करा हो नहीं करा हो, ये सीरीज अब मैं नई स्टार्ट कर चुका हूं, आज से अपने क्वेश्चन नए हैं और बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेंगी, तो हम वो भी चीज करेंगे जो पहले हमने कभी पढ़ी है। फूड ट्रांसपोर्टेशन जो है हम सभी जानते हैं, ओ है इधर, फोइलम इसका आंसर है। अगर वाटर ट्रांसपोर्टेशन कहता तो जाइलम आंसर होता, ठीक है, जाइलम आंसर होता। अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। एक और क्वेश्चन देखते हैं बेटा, याद रखना सुबह 9 बजे टॉपिक वाइज जीके की क्लास लगा दी है। आज ज्योग्राफी पढ़ी थी और बहुत बच्चे जुड़े थे, कल पॉलिटी पढ़ेंगे इसी चैनल पे, wifistudy studios पे डेली जुड़ना स्टार्ट कर दो सुबह 9 बजे भी। जैसे एक क्वेश्चन देखो, कौन सा कम्युनिकेबल डिसीज है, अब खुद बताओ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है डियर कोमल सिंह, कोई भी बच्चा लेट हो रहा है वो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन क्लास में आने की कोशिश करया करो। अगर आप आखिर के 10 मिनट भी आ रहे हो ना और जेन्युइनली आ रहे हो तो वो भी चलता है, लेकिन कोशिश करो पूरी क्लास देख पाओ, है ना, ज्यादा फायदा होगा, ठीक है। चलो क्या है इस क्वेश्चन का आंसर भाई, डायबिटीज तो कम्युनिकेबल है नहीं, ठीक है, अब तो इधर साफ दिखाई दे रहा है इसमें से कौन सा कम्युनिकेबल है, ठीक है, डायप्थीरिया है, बाकी तो कुछ कम्युनिकेबल है नहीं, ठीक है, आसान क्वेश्चन है, ठीक है, बाकी तो कुछ कम्युनिकेबल है नहीं, ठीक है। बेटा कोर्स ही ज्वाइन कर लेना, जैसे अपना आज ही क्लास स्टार्ट करी थी मैंने एक, ठीक है, 15 फरवरी है ना, तो आज मैंने क्लोज कोर्स जो है लाइव कर दिया है, ठीक है, आज मैंने कोर्स लाइव कर दिया, दमदार कोर्स हो रहा है, आपको एक ही कोर्स में 7 से 8 टीचर बढ़िया तरीके से पढ़ा रहे हैं, ठीक है। आप कोर्सेज के नाम भी सर्च कर सकते हो, ठीक है, श्रवण बैच सर्च कर सकते हो, एम्स बैच सर्च कर सकते हो, उसमें रेफर कोड लगा सकते हो लाइव अमन, ठीक है। 15 तारीख से 16-17 तारीख से ये लाइव हो रहे हैं सारे कोर्सेज एसएससी गोल में, गोल एसएससी, गेट स्टार्टेड क्लिक करें, मन सेलेक्ट करके एक रेफर कोड लगाएं लाइव अमन, कहीं पे भी जब आप जुड़ते हैं, ठीक है। ये रेफर कोड आपको टेन परसेंट डिस्काउंट दे देगा लाइव अमन, ठीक है। देखो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्वेश्चन अच्छा है, बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करेगा। जस्ट इमेजिन, जस्ट इमेजिन कि भाई पूरा जो एटमॉस्फेयर है हमारा वायुमंडल है ना, उसमें ना क्या बोलते हैं, मतलब एटमॉस्फेयर है ही नहीं, सिंपल सी बात है, एटमॉस्फेयर है ही नहीं। उसके बाद कह रहा है कि अर्थ का जो एवरेज टेम्परेचर है वो बढ़ेगा या घटेगा, खुद बताइए, ठीक है। एवरेज टेम्परेचर बढ़ेगा या घटेगा, जल्दी से बताइए बेटा आंसर क्या है, ठीक है। सर अनअकैडमी प्लस कितने टाइम होती है बेटा? नौ बजे होगी अभी अनअकैडमी क्लास। आंसर क्या, ऑब्वियसली लोअर होगा। देखो यार वायुमंडल नहीं है, ठीक है, वायुमंडल नहीं है तो वो गैसेस नहीं होंगी जो क्या बोलते हैं हीट को रोकती है, हीट को रोकने वाली गैसेस नहीं होंगी तो डेफिनेटली वो नीचे गिरेगा, ठीक है, डेफिनेटली वो नीचे गिरेगा। और भाई जीरो डिग्री बचाने वालों मुझे बताओ, ठीक है, जीरो डिग्री टेम्परेचर नहीं होता, ठीक है, कश्मीर के इलाकों में चले जाओ जीरो डिग्री टेम्परेचर होता है, क्या वहां पे एटमोस्फेयर नहीं है? वायुमंडल गायब हो रखा है क्या? बताओ, वायुमंडल गायब हो रखा है। कॉमन सेंस लगानी है हमें, सबसे ज्यादा पेपर में एक चीज की जरूरत है, कॉमन सेंस, ठीक है। जीरो डिग्री लगाने वाले ये नहीं सोच पा रहे कि भाई जीरो डिग्री तो कॉमन है, वो होता ही है, ठीक है। तो याद रखिएगा जीरो डिग्री तो हो ही नहीं सकता, ठीक है, एग्जैक्टली तो होगा ही नहीं ना, ठीक है। Litmus is obtained from which of the following, litmus किससे ऑब्टेन होगा, जल्दी से बताएगा लिटमस किससे ऑब्टेन होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो यार लिटमस क्या करता है, लिटमस अपना इंडिकेटर इंडिकेटर है, ठीक है। अब वो इंडिकेटर है लीचिन से मिलता है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। हाँ जी बताओ, डॉक्टर बनने थे थोड़ा सा, केमिस्ट्री बनने थे थोड़ा सा, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, ठीक है। इसको ऐसे मतलब यूज करना, प्रिस्क्राइब करके यूज करना, कहीं करने लग जाओ और कहो कि सर ने कहा था, ठीक है भाई। बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करेगा, ठीक है। देखो यार आसान है क्वेश्चन, ठीक है। देखो आंसर क्या कह रहा है, which drug is use in anti depressant, anti depressant drug कौन सी है, ठीक है। आंसर है बिप्रोपियन, ठीक है, बिप्रोपियन इसका आंसर है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है, विप्रोपियन इसका आंसर है, याद रखना। और एंटी डिप्रेशन के साथ कल मैंने आपसे एक सवाल पूछ, कल भी मैं आठ बजे कराई थी क्लास, डेली मैं आठ बजे ही कराता हूं, एट पीएम पे ये सेशन होता है। कल मैंने आपसे ना एंटी डिप्रेसेंट की जगह एक और सवाल पूछा था शायद, ठीक है, और मेरे को याद नहीं आ रहा कल कौन सा क्वेश्चन पूछा था, याद रखना, ये क्वेश्चन अच्छे हैं, पूछे आते हैं। लॉन्गेस्ट बोन कौन सा, आसान है, फेमूर है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं, बताइए बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या।
हाँ बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। देखो अगर उस डिसीज का नाम बताइए जिसमें ना प्लांट का क्लोरोफिल डिस्ट्रॉय हो जाता है, जिसकी वजह से लीफ डिस्ट्रॉय हो जाती है और वो सिकुड़ जाती है। जल्दी से बताइए, एक डिसीज का नाम बताइए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, जल्दी से बताइएगा। शेयर करना है सेशन को, जल्दी से कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बेटा शेयर करो सारे के सारे सेशन को, हर एक बच्चा जल्दी से शेयर कर दो सेशन को, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है इस क्वेश्चन का बड़ा आसान, ठीक है, mosaic disease of tobacco among the plant. ये क्वेश्चन नहीं करना, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। ये अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, कमेंट करिएगा। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइए सारे के सारे, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर है, ठीक है। भाई जो कपड़े सुखाने वाला काम होता है मशीन में, वो किस पे डिपेंड करता है, वो किस पे डिपेंड करता है, इसी पे डिपेंड करता है ना, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स पे, ठीक है। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन, बताइए, ठीक है। Hemiotopoiesis take place in which of the following, बताइए हमारे शरीर के कौन से अंग में हेमियोटोप्लेसिस होता है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। देखो अब इस क्वेश्चन का आंसर कैसे सोल्व करेंगे बेटा, एक तो होता है इंटेलिजेंस के साथ, जैसे आप आईबी का पेपर दे रहे हो ना, तो आईबी वाले आपका ना यही सब चीजें चेक करते हैं, क्वेश्चन में पूरा हिंट दे रखा है। अरे भाई हमने हेमियो वर्ड किससे संबंधित पढ़ रखा है, ब्लड से संबंधित पढ़ रखा है। हेमियो वर्ड होता ही किससे संबंधित, कभी भी ऑब्जर्व करना, ये हेमियो वर्ड किससे संबंधित होगा, हमेशा ब्लड से संबंधित होगा, ठीक है। अब सोचो जब ब्लड से संबंधित है तो इसका लंग से कुछ लेना देना नहीं होगा, पैनक्रियास, लीवर, इन सबसे कुछ लेना देना नहीं होगा, सीधा बोन मैरो से लेना देना होगा, ठीक है। तो समझो इस चीज को कि क्वेश्चन में अगर science का क्वेश्चन आ रहा है तो उसको सोल्व करने के लिए उसके वर्ड काफी है, ठीक है, उसको सोल्व करने के लिए उसके वर्ड काफी है, ठीक है, उसी से आपका क्वेश्चन क्या है सोल्व हो जाएगा। चलो एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। Which of the following property of sound is affected by the change in air temperature? Air temperature में चेंज होने की वजह से कौन सी प्रॉपर्टी जो है अफेक्ट होती है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बताइए, कौन सी प्रॉपर्टी इफेक्ट होती है एयर टेम्परेचर में चेंज आने की वजह से? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, शेयर करना सेशन को, जल्दी से कमेंट करिएगा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, ठीक है बेटा, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करिएगा, है ना। प्रॉपर्टी कौन सी चेंज होती है, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है, पूछा जा सकता है, ठीक है। प्रॉपर्टी कौन सी चेंज होती है अपना, ठीक है, इंटेंसिटी, तीव्रता, ठीक है, तीव्रता चेंज होती है, ठीक है, फ्रीक्वेंसी मत लगाना, ठीक है। हाउ मेनी, आपसे पूछा जाए ना कौन सी प्रॉपर्टी चेंज नहीं होती, कौन सी प्रॉपर्टी चेंज नहीं होती, तब आंसर होगा फ्रीक्वेंसी, ठीक है। यहां पे चेंज होने का पूछा है, ठीक है, तो ये कुछ बच्चे फ्रीक्वेंसी लगा रहे हैं आंसर इस क्वेश्चन में, तो उस हिसाब से बच्चों दिमाग में रखो, अगर आपसे पूछा जाता ना कि कौन सी प्रॉपर्टी चेंज नहीं होती, तो फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती, ठीक है, फ्रीक्वेंसी चेंज नहीं होती, ठीक है। <coughs> बेटा आप जितने बच्चे देख रहे हो ना पीडीएफ में ना आपको, आप इस क्लास को ना कंटिन्यूअसली में देखो, ठीक है। मैं आपको पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा, आपको Unacademy की क्लास होगी ना अभी उसमें पीडीएफ प्रोवाइड कराता हूं, ठीक है। दो तीन दिन में सारी पीडीएफ एक साथ, ठीक है, बल्क में। How many muscles are found in the body, आसान क्वेश्चन कर लेंगे, क्वेश्चन को छोड़ेंगे इस क्वेश्चन को। बताइए ओजोन लेयर किसमें प्रेजेंट होता है, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ओजोन लेयर किसमें प्रेजेंट होता है, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है बेटा, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? इस क्वेश्चन का आंसर आयनोस्फीयर इसका आंसर है। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है ना, ठीक है। चलो ये क्वेश्चन का आंसर गलत दे रखा है, स्ट्रेटोस्फीयर इसका आंसर, ठीक है, आंसर गलत दे रखा है, स्ट्रेटोस्फीयर इसका आंसर। एक और क्वेश्चन देखते हैं, hertz is the unit of frequency, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का answer, which plant hormone is responsible for saving the crop from falling, ठीक है। देखिए कभी कभी ऐसा होता है ना कि जो कुछ हार्मोन्स प्रोड्यूस होते हैं प्लांट्स में जो कि उस पेड़ को गिरने से बचाते हैं, फसल्स को खराब होने से बचाते हैं, ठीक है। हार्मोन का नाम बताइए सारे के सारे। स्ट्रेटोस्फीयर आंसर था उसका, कोई दिक्कत नहीं है, वो ऑप्शन में गलत दे रखा है, ठीक है, आंसर स्ट्रेटोस्फीयर ही है, ठीक है। चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से बताइए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का। ऑक्सिन, ऑक्सिन ऐसे हार्मोन है that prevent the crop from falling, ठीक है, जो बहुत ज्यादा अगर फसल उगाई हो और वो झड़ जाती है ना तो वो ऑक्सिन की वजह से बच सकती है, ठीक है, ऑक्सिन की वजह से बच सकती है। एक और क्वेश्चन देखिए, शेयर करो भाई सेशन को, ये अच्छा क्वेश्चन है। देखो डिस्कवरी वाले क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई ओरल पोलियो वैक्सीन किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था, खुद बताइए ओरल पोलियो वैक्सीन किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था, इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा जल्दी से बताइएगा। ओरल पोलियो वैक्सीन किसके द्वारा डिस्कवर किया गया था, ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, जल्दी से कमेंट करिएगा। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, है ना, आसान है यार। देखो ओरल पोलियो वैक्सीन जो है जॉन सॉक के द्वारा, किसके द्वारा, जॉन सॉक के द्वारा जो है डिस्कवर किया गया था। Motion of the wheel of cycle is, पता ही, देखो साइकिल की जो व्हील होती है उनका मोशन किस तरीके का है भाई, जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, है ना, अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, ठीक है। साइकिल का जो मोशन है वो कैसा मोशन होता है, खुद बताइए आंसर क्या है। बेटा अगर आपको नौ बजे, देखो मैं आपको बताऊं, आप ना पहले ना इस जिस क्लास में आ जाते हो ना उस क्लास का टेंशन लो पहले कि आप इस क्लास को पढ़ लो, इस क्लास के आखिर तक रुकोगे ना तो आपको नेक्स्ट क्लास का मैं बता दूंगा, नौ बजे का करंट अफेयर का बाकायदा लिंक डलवा दूंगा, ठीक है, नौ बजे का करंट अफेयर है। पहले आठ बजे तो आना फिक्स करो कि हाँ आठ बजे डेली पढ़ना है आप science, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आंसर है साइकिल जो है, ठीक है, ट्रांसलेटरी और रोटेटरी मोशन होता है। Name of the longest muscle, आसान क्वेश्चन हो गया, ठीक है, दिमाग पर रखिएगा, क्वेश्चन थोड़ा सा मुश्किल है इसलिए मैंने पहले ही बता दिया बिना पूछे ज्यादा, ठीक है। लॉन्गेस्ट मसल की बात हो रही है, लॉन्गेस्ट बोन की बात नहीं हो रही, पहली बात तो ये, ठीक है। और मसल कौन सा है, सर्टोरियस मसल जो है ना हमारे शरीर की सबसे लंबी मसल होती है, ठीक है, सबसे लंबी मांसपेशियां होती है। खतरनाक क्वेश्चन था। एक और क्वेश्चन देखिए, बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, आसान है क्वेश्चन, ये बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है।
क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? कह रहा है पैंथेरा टिग्रस साइंटिफिक नेम है किसका, जल्दी से देखा, पैंथेरा टिग्रस किसका साइंटिफिक नेम है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, टाइगर नाम से ही पता चल रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आ, बताओ क्वेश्चन सोल्व करो, क्योंकि ये सिर्फ क्या कह रहा है ये ना, एक क्वेश्चन को देखो पहले, पहला ना इस चीज को जान लो कि क्वेश्चन आपके ना क्वालिटी क्वेश्चन है। आपको अगर अगर आप डेली आठ बजे इस क्लास में आ रहे हो ना, आप इस क्वेश्चन का बहुत बेनिफिट उठाओगे, पेपर में आपको मिलेंगे क्वेश्चन। ठीक है, मे बी इस बड़े साइज में ना मिले, छोटे साइज में मिल जाए। ये क्वेश्चन कुछ भी नहीं है, ये बस force is equal to mass into acceleration का फॉर्मूला है, कुछ भी नहीं। ठीक है, कुछ भी नहीं है। क्वेश्चन में इधर फोर्स दे रखा है, इधर एक्सेलरेशन दे रखा है, इस फॉर्मूले में फोर्स और एक्सेलरेशन दे रखा है, बच गया मास, मास इसका आंसर, कुछ करने की जरूरत ही नहीं। ठीक है, कुछ करने की जरूरत ही नहीं है, मास ही इसका आंसर होगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी। ठीक है, मास इसका आंसर है क्योंकि ये सेकंड लॉ ऑफ मोशन है, force is equal to mass into acceleration का फॉर्मूला लग रहा है इसमें। ठीक है, तो क्वेश्चन को ना उस हिसाब से पढ़ने की कोशिश करो कि आपके लिए वो आसान हो जाए। ठीक है, चलो एक और क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या, कौन सा इसमें से ट्रू सॉल्यूशन नहीं है, जल्दी से बताइए कौन सा इसमें से ट्रू सॉल्यूशन नहीं है। <coughs> यार एक ही दम से ना ऐसा हो गया, तापमान ना बिल्कुल गर्मी सा माहौल हो गया, ठंड से एकदम से ही गर्मी चढ़ गई है। ठीक है, मतलब कुछ ज्यादा ही हो गया ऐसा। Which of the following is not true solution, कौन सा ट्रू सॉल्यूशन नहीं है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, स्मोक नहीं है ट्रू सॉल्यूशन। ठीक है, सिंपल सी बात है, क्योंकि स्मोक में क्या होता है, स्मोक में गैस प्लस सॉलिड होता है। ठीक है, स्मोक में क्या होता है, धुआं जो होता है ना उसमें या तो गैस होगा साथ के साथ सॉलिड होगा, और ये कभी ट्रू सॉल्यूशन नहीं बनाते। Gas can not be mix with the solid. ठीक है, सिंपल सा फंडा है, गैस सॉलिड के साथ मिक्स नहीं हो सकता। ठीक है, जो गैस है वो किसी कठोर चीज के साथ मिक्स नहीं हो सकती। बाकी गोल्ड रिंग ट्रू है, क्योंकि भाई गोल्ड रिंग है तो उसमें सॉलिड ही होगा, वो मिक्स हो जाएगा। ठीक है, सॉल्ट वाटर नमक में पानी सॉलिड मिक्स हो जाएगा, एयर इज द मिक्सचर. ठीक है, ट्रू सॉल्यूशन। ठीक है, चलिए स्मोक नहीं होगा, अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। हाँ जी, एनोडाइजिंग प्रोसेस कौन से मेटल में होती है? अच्छा क्वेश्चन और आसान क्वेश्चन। दो प्रोसेस, पहला गैल्वेनाइजेशन, दूसरा एनोडाइजिंग, ये दो क्वेश्चन जो है आपको कर रहे हैं। बेटा एक चीज याद रखना, जो भी बच्चा इस क्लास को देख रहा है, यूट्यूब पे एक बारी इंडियन पॉलिटी जरूर सर्च कर लेना, अगर आप मुझसे ही पढ़ना चाहते हो तो। डेली अगर मुझसे पढ़ना चाहते हो तो आपका काम है इस क्लास के बाद एक बार इंडियन पॉलिटी सर्च करना। नाम भी मत लिखना कि भाई किसके द्वारा, मेरे ही द्वारा आएगा सबसे ऊपर जब आप सर्च करोगे। ठीक है, ठीक है, बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग वीडियो है इंडियन पॉलिटी की जो यूट्यूब पे चल रही है इस समय, तो इंडियन पॉलिटी सर्च करना। ठीक है, चलिए आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर इसका एल्यूमिनियम, इसका आंसर। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है? Type of vertebrate animal which creep and crawl. ऐसे वर्टिब्रेट एनिमल्स के नाम बताइए भाई जो रेंगते हैं। हम सभी जानते हैं सांप और ये सब रेंगते हैं, और वो उनका किसका उदाहरण है खुद बताओ, <coughs> किसका उदाहरण जल्दी से बताइएगा, बड़ा आसान क्वेश्चन।
है ना। ये उदाहरण किसका है? सांप और ये सब चीजें रेंगती है, और ये किसका उदाहरण है? ये रेप्टाइल्स होते हैं। बहुत बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। धर्मवीर सिंह बड़ा तसल्ली से आए हो, मतलब आधा घंटा निकल चुका है ऑलमोस्ट क्लास का। एग्जैक्टली कितने बजे? आठ बजे क्लास होती है रात को। इस चैनल पर एक ही क्लास रात को आठ बजे होती है फिक्स, वो है science की, ठीक है। देखना स्टार्ट कर दो, काम आएगा आपके। जैसे ये क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या, और अच्छा एक घंटा कंटेंट पढ़ाता हूं हमको। कोहेसिव फोर्सेस, देखो कोहेशन होता है किसी चीज का जुड़ना, ठीक है। अब जुड़ने के लिए चीज सेम होनी चाहिए कि नहीं? मैं अगर बोलूं कि मैं इसको मेरे हाथ के साथ जोड़ दूं, नहीं जुड़ेगा, लेकिन अगर मैं बोलूं इसका कोई मटेरियल इसी के मटेरियल जैसे के साथ जोड़ दूं तो जुड़ने के चांसेस हैं, ठीक है, क्योंकि भाई मॉलिक्यूल ऑफ सेम सब्जेक्ट जो है सब्सटेंस होता है, ठीक है। मॉलिक्यूल ऑफ सेम सब्सटेंस जो है कोहेसिव फोर्स एक्सपीरियंस करते हैं, ठीक है। आसान है क्वेश्चन, कंसेप्ट समझ आना चाहिए। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, धमाका क्लास डेली आठ बजे, चैनल अपना यही wifistudy studios, मिस मत करना, कल भी आठ बजे यही सेशन होगा science का, ठीक है, फॉर ऑल एग्जाम। चलो एक और क्वेश्चन देखिए, प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत ज्यादा अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बताएगा, ठीक है, ठीक है बेटा। कोमल सिंह, हम खुद बीमार पड़े इस समय, फिर भी क्लास ले रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? डबल सर्कुलेशन। देखो हमारी ब्लड, हमारी बॉडी में क्या, हार्ट का क्या है, डबल सर्कुलेशन सिस्टम है। एक हाथ ऑक्सीजन आता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, दूसरे हाथ कार्बन डाइऑक्साइड का ब्लड आता है। कह रहा है इन दोनों का फायदा क्या है कि डबल सर्कुलेशन का क्या फायदा है। अब मैं बताऊं कि भाई पहली बात तो ब्लड का फ्लो ज्यादा हो जाएगा, होगा कि नहीं? डबल सर्कुलेशन है, कोई चीज मैं एक पाइप में से पानी निकाल रहा हूं, दूसरी साथ में लगा दी तो भाई ज्यादा ही पानी आएगा ना, ज्यादा ही पानी आएगा, तो पहली चीज तो सही। दूसरा, ठीक है, क्योंकि दोनों अलग अलग होते हैं तो सेपरेट करेगा ये ऑक्सीजनेटेड को डीऑक्सीजन से, एक जगह ऑक्सीजन वाला चल रहा है, एक जगह कार्बन डाइऑक्साइड वाला चल रहा है, तो दोनों सेपरेट भी हो जाएंगे। तीसरा मिक्सिंग, अब जब ये सेपरेट ही कर रहा है तो मिक्सिंग तो होगी नहीं, सेपरेट ही कर रहा है तो मिक्सिंग तो नहीं होगी, जब मिक्सिंग नहीं होगी तो आंसर इसका बोथ ए और बी होना चाहिए, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, तो आंसर इसका यही है। बताइए जो, ठीक है, मेंडल है, जॉर्ज मेंडल, उन्होंने अपने क्रॉस ब्रीड एक्सपेरिमेंट के लिए कौन से प्लांट को यूज किया था? कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। क्रॉस ब्रीड एक्सपेरिमेंट के लिए कौन से प्लांट को यूज किया था? बेटा शेयर करना सारे के सारे बच्चे सेशन को, सेशन बहुत उम्दा और बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चनों से भरा हुआ है और डेली होता है। आंसर क्या है? ठीक है, मटर का पौधा, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखिए, मटर के पौधे के ऊपर ना एक क्वेश्चन आता है, वो क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाई कौन से प्लांट की खेती से हम मिट्टी में नाइट्रोजन के कंटेंट को बढ़ा सकते हैं? बड़ा प्यारा क्वेश्चन लगा था मुझे कि भाई कौन से प्लांट की खेती से, ठीक है, हम मिट्टी में नाइट्रोजन कंटेंट को बढ़ा सकते हैं, ठीक है, नाइट्रोजन कंटेंट को बढ़ा सकते हैं। और आंखें बंद करके आंसर लगाना मटर का पौधा, उससे होता है ये चीज, ठीक है। सवाल है, कंटेंट दे रहा हूं बीच में, ठीक है, कंटेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पता है toxicology is the related to which of the following, किसकी स्टडी है जल्दी से बताइएगा, क्या है इस क्वेश्चन का आंसर? <coughs> बेटा आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, बड़ा ही अच्छा क्वेश्चन है। Toxicology is the study of which of the following, किसकी स्टडी है? बड़ा आसान क्वेश्चन, कमेंट करिएगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का जल्दी से बताइएगा, ठीक है। बड़ा आसान क्वेश्चन है और मैं बताऊं इस क्वेश्चन का आंसर पॉइजन और टॉक्सिक है यार, टॉक्सिक वर्ड लेकर जहां पे हमें सब जो शब्द है उससे समझ आ रहा है तो उसके बाद तो दिक्कत ही नहीं है कोई, ठीक है। वैसे तो क्वेश्चन आसान था। National bureau of plant genetic resource कहां पर लोकेटेड है जल्दी से बताएगा। National bureau of plant genetic resource कहां पे लोकेटेड है जल्दी से बताएगा, ठीक है बेटा। बिल्कुल हुई थी। एक बच्चा कह रहा है क्या सर आज सुबह क्लास नहीं हुई थी? भाई सुबह वाली क्लास तो मैं कभी छोड़ता ही नहीं। 9 AM पे टॉपिक वाइज जीके स्पेशली लगवाया आपके लिए, ठीक है। सुबह 9 बजे इसी चैनल पर 9 बजे टॉपिक वाइज जीके, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? आंसर है इस क्वेश्चन का national bureau of plant genetic resource कहां पे लोकेटेड है दोस्तों, याद रखना इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, नई दिल्ली में है। एक और क्वेश्चन देखते हैं। हाँ जी देखो, अब कोई बच्चा कहेगा सर बहुत पुराना है इबोला, आज क्या काम कर रहा है इसका, इबोला का आज क्या काम है, मतलब क्यों पढ़ा रहे हो आप इबोला? भाई कोरोना वायरस का जमाना है, ठीक है, तो अब पिछले सारे वायरस पकड़ लेना, सारे पढ़ लेना, क्वेश्चन में आ जाएंगे। इबोला क्या है, ठीक है, वायरल डिसीज है जो वेस्ट अफ्रीका में फैली थी, ठीक है। इबोला एक वायरस डिसीज जो वेस्ट अफ्रीका में फैली, तो हमें सारा याद रखना है, ठीक है। आप इबोला ये क्वेश्चन नहीं करना, इबोला के अलावा बहुत सारी चीजें जो हमें करनी है। ये टर्म म्यूटेशन किसके द्वारा दी गई जल्दी से बताइएगा, ठीक है, टर्म म्यूटेशन किसके द्वारा दी गई जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, ठीक है, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? म्यूटेशन टर्म अगर आप लगातार पढ़ नहीं सकते हैं, जैसे अगर बच्चे क्या है एक घंटा मैं इधर पढ़ा दूंगा, उसके बाद मैं करंट अफेयर की क्लास लूंगा। अरे यार जब मैं पढ़ा रहा हूं तो आपको पढ़ने में क्या दिक्कत है? करंट अफेयर लगातार पढ़ो ना। कहते हैं एक घंटा पढ़ लिया सर अब कैसे पढ़ सकते हैं, तो कोई बड़ी बात होगी एक घंटा पढ़ लिया। छह छह सात सात घंटे लगातार बच्चे पढ़ रहे हैं आजकल सिलेक्शन लेने के लिए, ठीक है। तो तुम इसके बाद करंट अफेयर वाली क्लास में नहीं आ सकते डायरेक्टली। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है, ह्यूगो डी वेरिस इसका आंसर है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, वुमेन्स वॉइस is shrill, लड़कियों की, महिलाओं की जो आवाज होती है ना <clears throat> वो होती है श्रिल। अब श्रिल आवाज क्यों होती है, मैं आपको एक उदाहरण दूं। <clears throat> श्रिल आवाज होने का कारण क्या है, उनकी आवाज ना ऐसे होती है, ठीक है, आप समझ रहे होंगे ये क्या है, ये है हाई फ्रीक्वेंसी, ये है हाई फ्रीक्वेंसी, ठीक है। हम जो लड़के बोलते हैं ना, हम ऐसे बोलते हैं, ठीक है, लो फ्रीक्वेंसी में, ठीक है, और ये हाई फ्रीक्वेंसी है तो आंसर इसका क्या है, हाई फ्रीक्वेंसी की वजह से, ठीक है, दिमाग पर रखिएगा, हाई फ्रीक्वेंसी की वजह से जो है, ठीक है, उनकी आवाज जो है श्रिल होती है, ठीक है, उनका पिच भी बहुत हाई होता है, महिलाओं का पिच भी होता है ना हाई होता है फ्रीक्वेंसी हाई होने की वजह से, ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है ये सब। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, <clears throat> वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग के बिहेवियर को स्टडी करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, जल्दी से बताइएगा, वाइब्रेटिंग स्ट्रिंग के बिहेवियर को स्टडी करने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट है, कमेंट करेगा इस क्वेश्चन का आंसर क्या। ठीक है, निरंतर प्रयास जरूरी है, निरंतरताएं जो है आपको आगे बढ़ा सकती हैं, ठीक है, टेंशन लेके कुछ नहीं होता। अगर आप इस क्लास को आठ बजे एक बार देख गए और उसके बाद कहो कि भाई मैं कल और कोई क्लास देख लूं, तो कैसे कंटिन्यूटी बनेगी, क्या पता कल आपका कंटेंट और किसी जगह पे और कुछ हो, तो इसलिए मैं कहता हूं जैसे आप इस क्लास में आ गए आठ बजे तो भाई कल भी आ जाओ, आने वाले पंद्रह बीस दिन तक इस क्लास में आओ एट पीएम पर, पंद्रह बीस दिन तक एट पीएम पे क्लास में आओ, ठीक है, आपको बेनिफिट कंटिन्यूटी का होता है, ठीक है, आप नोमेड्स नहीं हो जो आप एक जगह दूसरी जगह चलते फिरोगे, ठीक है, रेगुलर क्लासेस हो रही हैं, ठीक है, तभी फायदा आपका। चलो देखो एक और क्वेश्चन देखो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करेगा which of the following causes malaria. आसान क्वेश्चन है, छोड़ेंगे। दिक्कत की बात क्या है, इसमें भी बच्चे पाप करके वायरस लगाते हैं, इधर भी लगाते हैं, वायरस लगाते हैं। भाई मलेरिया जो है प्रोटोजोआ है, ठीक है, मलेरिया जो है प्रोटोजोआ, याद रखना, गलत मत करना ये भी, ठीक है। ये इतना आसान था ना, फिर भी बच्चे गलत कर देंगे इसे भी। चलो बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फिफ्थ का आंसर बताइए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फिफ्थ का क्या आंसर है, कमेंट करिएगा, ठीक है, <clears throat> जल्दी से बताइए बेटा, जल्दी से कमेंट करो इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा सारे के सारे, ए टू जेड बच्चे, अच्छे क्वेश्चन है सारे के सारे, ठीक है, महत्वपूर्ण सवाल है। जैसे ये क्वेश्चन देखो क्या रहा है, मान लो किसी को ढिशकाउं कर दिया, मतलब उड़ा दिया, बुलेट लग गया उसके, और उसके शरीर में से बुलेट को निकाला नहीं गया, तो यार जहर कौन सी वजह, किस वजह से फैलेगा, जहर किस वजह से फैलेगा, जल्दी से बताइएगा, जहर किस वजह से फैलेगा, उसका कारण क्या होगा दोस्त, उसका कारण होगा लेड, शीशा, ठीक है, शीशा उसका कारण हो, शीशा फैल जाता है उसमें, ठीक है, शीशे का जहर होता है उसमें। ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर, पता है कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए इसमें से क्या यूज किया जा सकता है, आप खुद बताओ, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है यार ये, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए इसमें से क्या यूज किया जा सकता है, <clears throat> जल्दी से बता दो, कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए इसमें से क्या यूज किया जा सकता है, जल्दी से बताएगा, ठीक है, कमेंट करिएगा, जितने भी बच्चे देख रहे हैं जल्दी से कमेंट करो।
ठीक है, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? ठीक है बेटा, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? याद रखें कीमियोथेरेपी होती है। ठीक है, वैसे तो कैंसर का बहुत अच्छा इलाज अभी तक कोई भी डॉक्टर नहीं निकाल पाए, फिर भी कीमियोथेरेपी कहा जाता है कि कैंसर का इलाज कीमियोथेरेपी होता है। ठीक है, और बच्चे इलेक्ट्रोथेरेपी कर रहे हो तो भाई मुझे यह बताओ कैंसर का इलेक्ट्रोथेरेपी से क्या लेना देना है? शोक देके कैंसर ठीक करोगे क्या? ठीक है, मतलब ऐसा गजब का इलाज अगर ढूंढ लिए तुम कि तुम करंट दे दे के कैंसर ठीक कर रहे हो, फिर तो भाई कैंसर सारे ठीक करवा लें। ठीक, घर से ही कैंसर ठीक हो जाएगा, लगाओ प्लग में एक बार दो शोक बढ़िया तरीके से। ठीक है भाई, आसान क्वेश्चन है, इतना गजब आंसर मत देना। टॉपिक वाइज जीके सुबह होती है, ठीक है, अपना नौ बजे क्लास टॉपिक वाइज जीके की wifistudy studios पे हो रही है इस चैनल पे। ठीक है, कल सोलह फरवरी है तो कल सुबह नौ बजे पॉलिटी है। ऐसा क्लास कहीं मिलेगा जहां पे यूट्यूब पे आपको एक हफ्ते का पहले से शेड्यूल दे रखा है, ठीक है, कि भाई आप सुबह सोलह बजे सोलह फरवरी को सुबह नौ बजे पॉलिटी पढ़ने वाले हो, सत्रह फरवरी को हिस्ट्री पढ़ने वाले हो, और ये शेड्यूल भी चेंज नहीं करता मैं आपका। ठीक है, तो ऐसा फिक्स शेड्यूल सुबह नौ बजे वाली टॉपिक वाइज जीके की क्लास में हो रहा है, यूज करो इसको, बहुत काम आएगी सुबह नौ बजे वाली क्लास। हाँ जी बताइए, which one of the following is a free living bacteria जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करता है? कमेंट करिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, कमेंट करिएगा कौन सा इसमें से नाइट्रोजन फिक्सेशन में हेल्प करता है, इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करिएगा, सारे के सारे बताओ इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाइट्रोजन फिक्सेशन में कौन सा हेल्प करता है, इस क्वेश्चन का आंसर क्या है दोस्तों? ठीक है, तो ये बेसिक क्वेश्चन हुआ, एजिटोबैक्टर इसका आंसर है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, pitch of sound depends on which of the following. अभी मैंने एक क्वेश्चन कराया था, वुमेन श्रिल वॉइस का क्वेश्चन कराया था, बस उसी को पकड़ लो बात को। ठीक है, जो मैंने वुमेन श्रिल वॉइस का क्वेश्चन कराया था उसी बात को पकड़ लो और आंसर सोल्व करके खुद बताओ आंसर। ठीक है, कि भाई जो पिच है वो जो साउंड है वो किस पे डिपेंड करता है। ठीक है, pitch of sound depends on which of the following, किस पे डिपेंड करता है, इस क्वेश्चन का आंसर बताइएगा सारे के सारे। क्या है इस क्वेश्चन का आंसर, है ना? अभी पकड़ा था बात को फ्रीक्वेंसी पे, तो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करता है तो सही है। मैं बहुत लाउड बोलता हूं, लाउडनेस डिपेंड करती है एम्पलीट्यूड पे। ठीक है, लाउडनेस डिपेंड करती है किस पे, इस एम्पलीट्यूड पे, आयाम पे डिपेंड करती है। क्वेश्चन ये भी मिलता है। ठीक है, पिच का क्वेश्चन ये है, फ्रीक्वेंसी से जुड़ता है, और एम्पलीट्यूड का क्वेश्चन लाउडनेस है। और अभी भी अगर आप लाउडनेस का आंसर ये बता रहे हो ना, एम्पलीट्यूड बता रहे हो इस क्वेश्चन का आंसर, तो पाप कर रहे हो। फ्रीक्वेंसी याद रखना, पिच फ्रीक्वेंसी संबंधित है और लाउडनेस का एम्पलीट्यूड होता है। अगर लाउडनेस बोलेगा ना तो एम्पलीट्यूड आंसर लगाना। ठीक है, याद रखना, क्वेश्चन अच्छा है, पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन सारे अच्छे हैं बेटा, क्वेश्चन तो एक से बढ़कर एक क्वेश्चन करा रहा हूं इस क्लास में। science की ये क्लास ही सबसे उम्दा, आठ बजे वाली क्लास। ठीक है, डेली देखो, एक भी दिन ऐसा नहीं है जिस दिन मैंने सैटरडे संडे भी आठ बजे वाली क्लास फिक्स रखी है कि हाँ wifistudy studios पे आठ बजे वाली क्लास चेंज नहीं करूंगा। ठीक है, तो वो मैं चेंज नहीं कर रहा, तो आप आठ बजे डेली आना स्टार्ट कर दो। ठीक है, कह रहा है ये क्वेश्चन, Rate of diffusion of gas किस पे डिपेंड करता है? यार सिंपल सी बात है, समझो इस चीज को, कोई चीज हल्की होगी, ठीक है, तो वो ज्यादा मूव करेगी ना, है ना, ज्यादा मूव करेगी अगर हल्की होगी तो। मैं हमेशा कहूंगा कि मोलिकुलर मास का इनवर्सली प्रोपोर्शनल, इनवर्सली, क्योंकि डिफ्यूजन तभी होगा जितना मोलिकुलर मास कम होगा, है ना, उतना ही डिफ्यूजन होगा, ठीक है, जितना मोलिकुलर मास कम होगा, है ना। डायरेक्टली तो नहीं हो सकता, क्योंकि अगर कोई चीज भारी होगी तो उसका डिफ्यूजन होना तो मुश्किल है। गैस का होता है डिफ्यूजन क्योंकि वो हल्का होता है। तो मैं कह सकता हूं इनवर्सली प्रोपोर्शनल है मॉलिक्यूलर मास के, पहली बात तो ये। तो आंसर इधर से सुलटा देंगे इस क्वेश्चन को। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन पचास का आंसर है, अच्छा क्वेश्चन है ये भी, ठीक है, जल्दी से बताएगा, ठीक है बेटा, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? चंद्रयान सेकंड टू जो है मिशन जो हुआ था, ये कौन से व्हीकल से होता है? आसान क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है, सभी बता सकते हैं। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है। बहुत अच्छा क्वेश्चन लगा मुझे, ठीक है, आंसर क्या है इसका? ठीक है, जीएसएलवी एमके थ्री इसका आंसर है। Which term is not associated with the sound wave, कौन सा टर्म साउंड वेव से एसोसिएटेड नहीं है? जल्दी से बताइए कौन सा टर्म। देखो यार, अब इधर लाइट से संबंधित चीज अगर दे रखी है, मुझे कैंडेला दे रखा है और ये कैंडेला लाइट की इंटेंसिटी से संबंधित होता है, कैंडेला लाइट की इंटेंसिटी से संबंधित होता है, तो मैं इसको क्यों ना आंसर में लगा दूं, ठीक है, क्यों ना मैं इसको आंसर में लगा दूं और सी इसका आंसर कर दूं, ठीक है, कर दिया इस क्वेश्चन का आंसर सी, ठीक है, <clears throat> कर रखा है क्वेश्चन, फिर भी करो इस क्वेश्चन को। मैं बड़े क्वेश्चन करा रहा हूं, मैं आपको एक चीज अभी भी सलाह के तौर पे दूंगा कि भाई बड़े क्वेश्चन आपको पेपर में चाहे ना दिखे और उनका कंटेंट जरूर दिखेगा, ठीक है। हम बड़े क्वेश्चन इसलिए कराते हैं कि उसका कंटेंट कवर हो जाए और वो आपको ज्यादा छोटे क्वेश्चन भी अगर आएंगे ना इससे संबंधित तो वो आपके सोल्व कर पाओगे। कह रहा है कौन सा कंपाउंड का कैरेक्टर नहीं है, अब इससे हमें समझ आ जाएगा कि भाई कंपाउंड में क्या क्या होता है। कह रहा है कंपोजिशंस आर वेरिएबल, क्या कंपोजिशन वेरिएबल होते हैं? तो भाई पहला ही पहला ही स्टेटमेंट गलत दे दिया, कंपोजिशन कभी वेरिएबल नहीं होते। H2 अगर एक कंपाउंड है तो वो टू और वन की रेशो में ही रहेगा, कभी चेंज नहीं हो सकता। तो भाई पहला ही स्टेटमेंट गलत है कि कंपोजिशन वेरिएबल होते ही नहीं, नॉन वेरिएबल कंपोजिशन होता है, कभी चेंज नहीं होता, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ठीक है बेटा, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है यही स्टेटमेंट, बाकी सब ठीक है। All particles of the compound are only one type, बिल्कुल सही है, पानी पानी ही रहेगा। Particle of compound have two और मोर एलिमेंट, बिल्कुल सही है, H2O में तीन, दो से ज्यादा मॉलिक्यूल है। Constituent can not separate by simple, पानी को कितना ही अलग अलग करके देख लो, पानी कभी अलग नहीं हो सकता, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन आपको मिल नहीं सकता, ठीक है। तीनों स्टेटमेंट सही है, पहली क्वेश्चन स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, ठीक है, छोड़ेंगे, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है, लेकिन फिर भी छोड़ेंगे, ठीक है। Radio immunoassay is the therapy used, नया क्वेश्चन एक और बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन अच्छे आ रहे हैं, कंटेंट मैंने अच्छा बनवा रखा है। इवन आपके लिए जो करंट अफेयर की क्लास है ना, मैं लगातार पढ़ाने वाला हूं, ठीक है, अपना रात को ही पढ़ाते हैं ज्यादा, तो वो आपको बढ़िया तरीके से हम कंटेंट प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है, बढ़िया तरीके से कंटेंट प्रोवाइड करा रहे हैं, उसको जरूर देखो, ठीक है, उसको जरूर देखो जितने बच्चे देख रहे हैं। 9 पीएम में करंट अफेयर होगा अभी, ठीक है, और उसका लिंक डलवा दिया है वीडियो में, तीन चार लिंक डले हुए ना, उसमें एक लिंक दे रखा है 9 पीएम करंट अफेयर, तीन चार लिंक दे रखे हैं ना, एक लिंक दे रखा है 9 पीएम करंट अफेयर, करंट अफेयर की क्लास का फ्री क्लास होगी, नई सीरीज आज पहली, ठीक है। आंसर क्या इस क्वेश्चन का? रेडियो इम्यूनोसेमी जो है थेरेपी है किसके लिए? To detect the antibodies and hormone present in the blood sample, ठीक है। चलो एक और क्वेश्चन देखते हैं। Process of ambitious involves in, ठीक है, एब्जॉर्प्शन में होता है, छोड़ेंगे क्वेश्चन, कुछ नहीं है इसमें, ठीक है। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, बड़ा प्यारा क्वेश्चन लगता है मुझे, ठीक है भाई। Sensitivity of human eyes maximum in which of the following, comment करेगा, ठीक है बेटा। मनदीप कौर पंजाब, देखो यार मैं आपको सिंपल सी बात बताऊं, स्टेट वाइज ना नहीं है पॉसिबल कि हम आपको स्टेट वाइज करवा पाए, लेकिन हम ऐसा कंटेंट करा रहे हैं, जैसे science पढ़ा रहा हूं तो चाहे भाई पंजाब की science हो, चाहे दिल्ली की हो, चाहे मेरे जम्मू कश्मीर की हो, science तो science रहेगी ना, तो कंटेंट सभी के लिए कॉमन रहेगा। science का क्वेश्चन आया तो मिल जाएगा इसमें से, ठीक है। सेंसिटिविटी जो है किसके, ग्रीन रीजन के लिए होती है, ठीक है। उदाहरण, हम जब Unacademy क्लासेस लेते हैं पीछे ग्रीन क्रोमा लगा होता है ना, आपने ऑब्जर्व किया हो तो वो इसलिए होता है, सेंसिटिविटी होती है हमारी आंखों की, इसी के लिए, ठीक है। बताइए azolla increase the soil fertility for which of the following, ठीक है। बताइए एजोला किसके लिए कल्टिविटी कल्टिवेशन जो है फर्टिलिटी इंक्रीज करता है, बताइए, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है दोस्त, ठीक है। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? राइस कल्टीवेशन, ठीक है। बहुत नाम सुना होगा आपने अजोला का, ठीक है, बहुत नाम सुना होगा अजोला का, ठीक है। बेसिकली बहुत सारे किसान इसको यूज करते हैं चावलों की खेती, धान की खेती के लिए, ठीक है। बताइए एलियम सेपा किसका साइंटिफिक नेम है? क्वेश्चन सारे करो यार, क्वेश्चन सारे करो, आप ही के लिए कंटेंट बनाया, आप ही नहीं करोगे तो मजा कैसे आएगा? बताइए इस क्वेश्चन का आंसर, एलियम सेपा किसका साइंटिफिक नेम है? ठीक है बेटा, आंसर क्या इसका? प्याज का है, ठीक है, समझ जाओ, ठीक है। ये मार्केट का सबसे खतरनाक बंदा है, ठीक है, ये कभी भी बढ़ जाता है, ठीक है, आम इंसान के लिए, आम इंसान के लिए कह रहा हूं, और इसका नाम है एलियम सेपा, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा बेटा, आज होगा ये लाइव टेस्ट, ठीक है। अभी मैं मंडे से लेकर फ्राइडे तक धमाकेदार 50 क्वेश्चन का लाइव टेस्ट कराने वाला हूं।
बड़े चैनल पे wifistudy चैनल पर होने वाला है, तो यार समझ सकते हो कि कंटेंट डिलीवरी बहुत तगड़ी होने वाली है, जैसी यहाँ पे wifistudy studios पे होती है वैसी, ठीक है। तो वो कंटेंट जरूर देखिएगा, लाइव टेस्ट अटेम्प्ट करेगा, दस बज के पंद्रह मिनट पे आज होगा, ठीक है, wifistudy चैनल पर, ठीक है। बताइए, cell which are closely associated with the interacting with guard cell कौन सा है, ठीक है, कौन सा एसोसिएटेड है, आंसर क्या है, ठीक है, आंसर क्या है इसका, सब्सिडरी सेल इसका आंसर है। अच्छा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। आज हम साठ क्वेश्चन कर लेते हैं, <clears throat> बताइए साठ क्वेश्चन फाइनल कर लेंगे, उसके बाद करंट अफेयर की क्लास है, क्योंकि आज करंट अफेयर की क्लास डे वन से स्टार्ट हो रही है आज, ठीक है, डे वन से स्टार्ट हो रही है, फ्री क्लास हो रही है, साठ दिन का टारगेट है, साठ दिन में हर एक एग्जाम का करंट अफेयर कवर हो जाएगा। लिंक मैंने पहले ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दिया, लगातार पढ़िएगा, ठीक है। रेफर कोड लगाइएगा लाइव अमन, जब आप क्लास में जुड़ोगे करंट अफेयर की, लाइव अमन रेफर कोड लगाइए। हाँ जी, आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, pick out the disease among the following. तो भाई इसमें से साफ डिसीज कौन सा दिखाई दे रहा है, ठीक है, आंसर क्या है, ठीक है, हेपेटाइटिस है। तो बेटा जितने भी बच्चे देख रहे हैं, पहली इंपॉर्टेंट चीज करंट अफेयर अभी हमें करना है नौ बजे का, लिंक सबसे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा ना, nine P M current affair लिखा हुआ, उसको लिंक को ओपन करो और सारे के सारे उस क्लास को जुड़ जाना, ठीक है। साथ के साथ दूसरी इंपॉर्टेंट चीज, ठीक है, दूसरी इंपॉर्टेंट चीज इंडियन पॉलिटी सर्च कर लो यूट्यूब पे एक बार, ठीक है, इंडियन पॉलिटी सर्च कर लो एक बार यूट्यूब पे, सारे के सारे मजेदार क्लास होती है, ठीक है। पांच मिनट है आपके पास, करंट अफेयर की क्लास नौ बजे स्टार्ट होगी ना अभी, ठीक है, एक बार सर्च कर लेना इंडियन पॉलिटी, ये मैराथन मिलेगा, पांच दस मिनट जरूर देखेगा, ठीक है, सारे के सारे। चलिए करते हैं करंट अफेयर स्टार्ट, सेशन को एंड करेंगे। करंट अफेयर अभी नौ बजे होगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक डाला है इसी का, live Aman refer code use करेगा वहां पे एंटर करने के लिए, करंट अफेयर में एंटर करने के लिए live Aman refer code use करेगा, ठीक है। और रेफर कोड यूज करने के बाद आप इस क्लास में जुड़ जाओ और बीच में एक बार यूट्यूब पे सर्च कर लो इंडियन पॉलिटी, पांच मिनट वीडियो देख लो, इतने में अपनी क्लास स्टार्ट हो जाएगी दस मिनट में। प्लस कोर्सेज, तो यार पहली बात तो मैं हमेशा लाइव रखता हूं, तो आज पंद्रह फरवरी, आज भी कोर्स लाइव है और आज मैंने नया कोर्स लाइव किया है, ठीक है। रेफर कोड है लाइव अमन। पंद्रह, सोलह और सत्रह तारीख, इन तीन दिनों में एसएससी के भरपूर कोर्सेज लाइव हो रहे हैं मेरी तरफ से, ठीक है। गोल एसएससी सिलेक्ट करो, गेट सब्सक्रिप्शन क्लिक करो, मंथ सिलेक्ट करके रेफर कोड यूज करो अमन इलेवन, ठीक है, और लाइव अमन, ठीक है, दोनों में से कुछ भी लाइव अमन यूज कर लो, टेन परसेंट डिस्काउंट है। और अमन इलेवन पे भी live Aman refer code use करके इधर लिखना रेफर कोड लाइव अमन, ठीक है, जुड़ जाओ। अभी स्टार्ट करते हैं करंट अफेयर, ठीक है, और उसमें हम आईबी का छह दिन का बहुत प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है, छह दिन में, ठीक है, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, चार दिन में कर लेंगे, ठीक है। चलिए सेशन को एंड करते हैं, धन्यवाद। सारे के सारे करंट अफेयर की क्लास में जुड़ो और इंडियन पॉलिटी यूट्यूब पे सर्च करिए, सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, ठीक है। मिलते हैं दोबारा इस क्लास में कल भी आठ पीएम पे। Okay bye. Sir IB का एडमिट कार्ड आ गया है लेकिन शिफ्ट नहीं दिखा रहा है, ठीक है बेटा, एक बार चेक करो, ये सब तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि एडमिट।